दोस्तों आपका स्वागत है एक और नए ब्लोक में तो दोस्तों आज हम आयोए हैं देली के फिरोशा तुगलख मगबरे पर तो फिरोशा तुगलख का जो मगबरा दोस्तों पढ़ेगा वो है होचखास फोर्ट के अंदर और होचखास फोर्ट को आने के रि Bean आपको उतरना वो है साथ बजे से शाम के शाड़े पांच बजे तब और उसकी एंट्री फीस की बात करें तो इसकी एंट्री फीस से सिर्फ 25 रुपीज तो दोस्तो यह है ख्रोशा तुगला का मगबरा अंदर जाने की परमीशन थी नहीं लेकिन यहां के जो करमचारी हैं वो बहुत हैं और उन्होंने हमें अंदर जाने की परमीशन दे दी तो यह हमने खोल लिया है मगबरा अब हम देखते हैं कि अंदर के तरफ से मगबरा किस तरह का बना हुआ है तो दोस्तो यह है इसकी च्छत जो क्या वाइट संगे मरमर से तैयार है और इस च्छत की जो उचाई है ल दोस्तों फ्रोशा तुगलग दिल्ली सल्तनत में तुगलग वन्स के सासक थे फ्रोशा तुगलग का जनम 1309 में और मिर्थ्यों 1388 में जौनपुर में हुई थी उन्होंने अपने सासन काल में ही जानी के सिक्के चलाए सुज्दान बनने के बाद फ्रोशा तुगलग ने दिल्ली सल्तनत से अलग हुई अपने परदेशों को जीतने के अभियान के अंतरगत बंगाल तथा सिंग पर आकर मड़ गिया फ्रोशा तुगलग ने लगभग तीन सो नए नगरों की इस्तापना की जिन में से हिशार हरियाना जोनपूर उत्तरपरदेश फ्रोशपूर पंजाब पतेबाद हरियाना और फ्रोशबाद उत्तरपरदेश एक नए दिवाने खयात की स्थापना की एवंग एक अस्पताल भी खुलवाया जिसमें गरीबों का मुफ्त इलाज होता था तो दोस्तो फ्रोशा तुगलग एक बहुत ही नेक इनसान थे फ्रोशा तुगलग को सबसे जादा प्रे सहर फ्रोजाबाद था फिरोशा तुगलग ने अनात, इस्तिरियो और विद्वाओ लड़कियों की शाहिता के लिए किंद्र खुलवाया तो दोस्तो ये है फिरोशा तुगलग की कबर जो आप देख रहे हैं तो बहुत ही जबर्जा समक्परा है ये बना हुआ तो दोस्तो ये ब्लोग उम्मेद करता हूँ आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग माई यूट्योब वीडियो